हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के मॉड्यूल में देखेंगे कि जो हम कस्टम थीम बना रहे हैं उसके अंदर अपन कस्टम टेम्पलेट्स कैसे बनाएंगे। देखिए कस्टम टेम्पलेट्स क्या होते हैं पहले वो क्लियर करते हैं। जैसे हमने पेज डॉट पी एच पी पे डेटा गेट किया था, पेज डॉट पी एच पी डिफॉल्ट सबके लिए कॉल होती है, होम अबाउट कोर्स, आप जितने भी पेज बनाते हैं डिफॉल्ट में पेज डॉट पी एच पी कॉल होती है। अब अपने को ऐसा लॉजिक लगाना है कि मैं किसी पेज को अलग डिजाइन कर पाऊं, किसी पेज को सेपरेट कॉल कर पाऊं, इसके लिए मैं क्या करूंगा, Custom Template बनाऊं। किसी पेज को मैं सेपरेट कॉल कर पाऊं, इसके लिए मैं Custom Template को क्या करूंगा, बनाऊंगा। तो Custom Template कब बनाते हैं, जब आप किसी भी पेज को कस्टम डिजाइन करते हैं। कस्टम डिजाइन करने का मतलब आपको टाइटल, डिस्क्रिप्शन या इसके अलावा और कुछ डेटा चाहिए, तो मैं कस्टम टेम्पलेट्स वहां पे क्या करूंगा, क्रिएट करूंगा। कस्टम टेम्पलेट्स में पेज डॉट पी एच पी काम नहीं आएगी, मतलब कस्टम टेम्पलेट्स आपके थ्रू दिया हुआ डिजाइन होगा। अब देखिए मैंने एच टी एम एल में कुछ डिजाइन्स बना रखे हैं, उसको मैं दिखाऊंगा और उसको मैं, अ, टेम्पलेट्स के थ्रू क्या करूंगा, कॉल करूंगा। आप किसी भी पेज के लिए टेम्पलेट्स को बना सकते हैं, जैसे होम, अबाउट, कोर्स, गैलरी, अ, किसी भी पेज का आप टेम्पलेट्स बना सकते हैं। अगर आपको कोई कस्टम डिजाइन बनाना होगा तो आप टेम्पलेट्स को क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। ये पूरा प्रोसेस हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली क्लियर करेंगे, जिससे आपके सामने चीजें क्लियर हो जाएंगी कि मैं किसी भी पेज को अलग से डिजाइन कैसे बनाऊंगा, अलग से प्रोसेस को कैसे इंप्लीमेंट करूंगा, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए ये हमारी website है, इसमें अबाउट पे मैं क्लिक करता हूं, गैलरी पे मैं क्लिक करता हूं, यहाँ पे जो डेटा आ रहा है वो पेज डॉट पी एच पी का आ रहा है। हमने पेज डॉट पी एच पी यहाँ पे कॉल कर रखी है। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे आपके सामने देखिए खोल देता हूँ, ये अपना थीम का, अ, फोल्डर है जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एच टी एम एल बना हुआ है। मैं कॉन्टैक्ट को ओपन करता हूँ, ओपन इन ब्राउजर करके आपको दिखाता हूँ। देखिए कॉन्टैक्ट पे ये ऐसा डिजाइन आ रहा है, मैं ऐसा डिजाइन पेज एडिटर में नहीं डाल सकता। मैं इसको डायनेमिक करना आप लोगों को सिखाऊंगा कि आप इसको डायनेमिक कैसे करेंगे, मैप को डायनेमिक कैसे करेंगे, ये पूरा हम प्रोसेस देखेंगे। पर लॉजिक ये है कि हमें इसको पेज डॉट पी एच पी के थ्रू डायनेमिक नहीं करना। मैं अभी इसको बना के क्या है कॉल करूंगा, ये खुल जाएगा, मगर ऐसा डिजाइन नहीं बन पाएगा। ये डिजाइन मेरे पास एच टी एम एल में बना हुआ है, देखिए contact dot H T M L. अब Custom Template के लिए आपको अपने थीम फोल्डर में एक पेज बनाना है, एक या कितने भी पेज बना सकते हैं जितने आप कस्टम टेम्पलेट्स बनाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे पेज का नाम दे देता हूं टेम्पलेट। देखिए टेम्पलेट वर्ड फिक्स नहीं है, टेम्पलेट नहीं भी रखेंगे तब भी चला जाएगा, मगर मैं कोई टेम्पलेट बनाता हूं, कुछ कस्टम डिजाइन बनाता हूं तो मैं टेम्पलेट प्रीफिक्स रख देता हूं, जैसे आप लोगों को समझ में आए कि यहाँ पे मैं कस्टम डिजाइन बनाने वाला हूं। Template dash, contact dot P H P, यहाँ पे मैं फाइल का नाम क्या करूंगा, बना दूंगा। ये नाम बनाने से कोई भी फाइल ऑटोमेटिक कॉल नहीं होगी। मैं यहाँ पे देखिए एडमिन में जाता हूँ, एडमिन में जाके एक पेज क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे देखिए ये अपना WordPress है, मैं wp एडमिन को यहाँ पे क्या कर देता हूँ, ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे जाके एक पेज बनाता हूँ। देखिए मैं यहाँ गया, एडमिन एडमिन रख के मैंने पेजेस को बनाया। देखिए तो एडमिन एडमिन रखा और पेज को एक क्रिएट करता हूँ। और क्रिएट करके मैं आपको दिखाता हूँ कि डिफॉल्ट में वो पेज डॉट पी एच पी को टारगेट करता है। देखिए तो हम पेजेस में जाते हैं, पेजेस में जाके मैं यहाँ पे एक पेज को क्रिएट करता हूँ। मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक पेज क्रिएट किया कॉन्टैक्ट अस। अब देखिए कॉन्टैक्ट अस में डिफॉल्ट में आपकी जो पेज कॉल होगा वो पे होगा पेज डॉट पीएचपी। जैसे मैं बात करूँ कॉन्टैक्ट अस लिखा और मैंने यहाँ पे पब्लिश कर दिया। कॉन्टैक्ट अस लिखने के बाद मैंने यहाँ पे पब्लिश कर दिया। डिफॉल्ट में यहाँ पे वो जो कॉल करेगा मैं आपको क्लियर करता हूँ, इसको मेन्यूज में ऐड करता हूँ। देखिए मैं मेन्यूज में जाता हूँ और इसको ऐड करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे गए और कॉन्टैक्ट अस को यहाँ पे ऐड टू मेन्यू कर दिया और यहाँ से सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं website में गया, विजिट साइट किया मैंने यहाँ पे, देखिए कॉन्टैक्ट अस आ गया और मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे page dot P H P call हो गई, क्योंकि देखिए हेडर फुटर साइड बार सब आ गया। और हेडर फुटर और साइड बार अगर सब आ गया तो इसका मतलब क्लियर है कि पेज डॉट पीएचपी वहां पे क्या हो रही है, कॉल हो रही है। अगर आपको देखना है पेज डॉट पीएचपी कॉल हो रही है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, यहाँ पे जाइए और पेज डॉट पीएचपी को ओपन करिए और यहाँ पे मैं कुछ लिख देता हूँ। देखिए जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे देखिए लिख रहा हूँ टेस्टिंग करके, जिससे आपको पता चल जाए ये डिफॉल्ट में टेम्पलेट को कॉल नहीं कर रहा है, ये किसको कॉल कर रहा है, पेज डॉट पीएचपी को कॉल कर रहा है। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देखिए टेस्टिंग लिखा हुआ आ गया, तो क्लियर है कि ये पेज डॉट पीएचपी को कॉल कर रहा है। पर अपने को ये पेज कॉल कराना है, ये क्लियर है कि अपने को पेज कौन सा कॉल कराना है ये। फिर मैं डिजाइन जो मैंने एचटीएमएल में बनाया है उसको मैं ला के यहाँ पे रख दूंगा, जिससे वो पूरा प्रॉपर वो डिजाइन बनाओ आ जाएगा, फिर हम उसको डायनेमिक कर लेंगे। तो अभी मैं कस्टम टेम्पलेट्स बनाना बता रहा हूँ, डायनेमिक करना नहीं बता रहा कि आप डायनेमिक कैसे करेंगे। मैं केवल लॉजिक ये बता रहा हूँ कि आप डिजाइन के प्रोसेस से यहाँ पे कस्टम टेम्पलेट्स कैसे बनाएंगे। तो बहुत सिंपल लॉजिक है, मुझे ये यहाँ पे कॉल करना है तो अगर आपको कोई भी कस्टम टेम्पलेट्स बनाना है तो आप पीएचपी यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। देखिए मैंने पीएचपी को स्टार्ट किया और यहाँ पे बंद कर दिया, और यहाँ पे आप कमेंट के अंदर, जैसे मैंने यहाँ पे कमेंट दिया टेम्पलेट, ये ध्यान से देखिएगा word template space name, template space name जो यहाँ पे लिखा है वो फिक्स कीवर्ड है कि आपको ऐसे ही लिखना है। जैसे मैंने लिखा है template space name, template word भी फिक्स है, नेम वर्ड भी फिक्स है, टेम्पलेट का टी भी कैपिटल होना चाहिए और एन का एन भी कैपिटल होना चाहिए, जैसे नेम का एन कैपिटल होना चाहिए। और मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉन्टैक्ट अस। ये नाम आप जो लिखेंगे वो एडमिन में आपके पास दिखेगा, कहां पे दिखेगा वो मैं अभी क्लियर करूंगा। तो यहाँ पे कमेंट में आपको लिखना है, जैसे कमेंट में मैंने लिखा टेम्पलेट नेम कॉन्टैक्ट अस, तो ये आपको एडमिन में दिखना चालू हो जाएगा। कहां पे दिखेगा मैं आपको क्लियर करता हूं, जिससे आप समझ पाए कि टेम्पलेट्स वाला ऑप्शन आएगा कहां पे। देखिए मैं जाता हूं यहाँ पे और रिफ्रेश करता हूं एक बार, पेजेस में जाता हूं, पेजेस में जाके कॉन्टैक्ट अस पेजेस में जाता हूं और नोटिस करिएगा यहाँ पे कहीं भी नहीं दिख रहा होगा। अभी मैं आपको देखिए दिखा रहा हूं, यहाँ पे कहीं नहीं दिख रहा। आपको जो दिखेगा ऑप्शन वो यहाँ पे दिखेगा। आप राइट साइड में जाएंगे और राइट साइड में आपके देखिए इधर की साइड नीचे पेज एट्रीब्यूट है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है टेम्पलेट, इसके अंदर वो कॉन्टैक्ट अस टेम्पलेट यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपने नाम गलत लिखा होगा, स्मॉल कैपिटल में गलती की होगी तो यहाँ पे नहीं आने वाला है। तो जो मैंने नाम लिखा है टेम्पलेट नेम, उसके बाद नाम आप जो देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। मतलब जस्ट एग्जाम्पल के लिए आपको कॉन्टैक्ट देना है तो कॉन्टैक्ट दे सकते हैं, अस जरूरी नहीं है, एक नाम है बस। आप यहाँ पे रिफ्रेश करिए, मैं यहाँ पे रिलोड कर देता हूँ। रिलोड करने के बाद यहाँ पे जाके देखता हूँ, देखिए यहाँ पे देखेंगे तो कॉन्टैक्ट आ गया और यहाँ से मैं अपडेट करता हूँ। अब ये चीज क्लियर है कि अभी तक वो पेज डॉट पीएचपी को कॉल कर रहा था, अब आपकी ये फाइल वहां पे कॉल होने लग जाएगी। मैं देखिए यहाँ पे क्लिक करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश करते ही ये ब्लैंक हो गया। क्यों ब्लैंक हो गया? क्योंकि इस पेज में कुछ है ही नहीं। तो मैं यहाँ पे, अ, गेट हेडर कॉल कर दूंगा। टेम्पलेट पे भी हेडर वैसे ही कॉल होता है जैसा आप पेज पे कॉल करते हैं। गेट हेडर हो गया और हम नीचे की साइड क्या कर देंगे, गेट फुटर कॉल कर देंगे। तो मैं यहाँ से पीएचपी ओपन करके गेट फुटर को कॉल कर देता हूं एक बार, गेट फुटर, और जो मैंने एचटीएमएल का डिजाइन बनाया वो मैं बीच वाला पार्ट यहाँ पे लाके क्या कर देता हूँ, रख देता हूँ। और जो एचटीएमएल का डिजाइन बनाने का मतलब है जो भी मैंने एचटीएमएल का डिजाइन बनाया वो बीच की साइड में लाके मैं क्या करूंगा, रखूंगा। तो मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट में जाता हूँ और ये देखिए हेडर फुटर तो मैंने कॉल कर लिया, ये क्लियर है। तो ये मिडिल जो सेक्शन है, इस मिडिल सेक्शन को मैं यहाँ पे कमेंट कर रखा है। मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इतना पार्ट कॉपी करता हूँ और अपने पेज डॉट पीएचपी में नहीं, कॉन्टैक्ट वाले टेम्पलेट में यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देखिए अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, रिफ्रेश करूंगा तो आपको हेडर फुटर और साथ में ये दिख जाएगा। अब देखिए ये इमेज क्यों नहीं आई, क्योंकि इमेज को का पाथ नहीं मिला अपने को। ये जो इमेज दिख रही है वो इसलिए नहीं दिख रही क्योंकि आपको इमेज का पाथ यहाँ पे देना पड़ेगा। पाथ वो देना पड़ेगा get template underscore directory underscore URI करके आपको पास करना पड़ेगा, तब यहाँ पे इमेज क्या होगी, दिखेगी। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पीएचपी स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि इमेज जो है वो थीम के अंदर इमेजेस फोल्डर में पड़ी हुई है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे echo get underscore template underscore directory और अंडरस्कोर यूआरआई, और यहाँ पे आप इसको सेमीकोलन से बंद कर देंगे। यहाँ पे भी आपको स्लैश लगाना है, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ। देखिए आइकन आ गया, यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा। तो जहां जहां भी इमेज का बात होगा आपको ये चीज क्या करनी पड़ेगी, ऐड करनी पड़ेगी। ये तो हो गया आपका सिंपल सा लॉजिक हो गया। ये मैंने किस पे इंप्लीमेंट कर दिया, ये फोन पे। अब देखिए ये मैं एड्रेस पे देखता हूँ कि एड्रेस पे क्या लॉजिक लगा रखा है। तो एड्रेस पे भी इमेज को ऐड कर रखा है, तो मैं ये यहाँ भी ऐड कर देता हूँ। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो एड्रेस का भी आइकन आ जाएगा। और मैप पे भी देखिए इमेज लगा रखी थी, तो मैं यहाँ भी इसको क्या कर देता हूँ, ऐड कर देता हूँ और ये आपके सामने डिजाइन क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो अभी मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि देखिए टेम्पलेट तब बनाते हैं जब आपको डिजाइन अपने अकॉर्डिंग चेंज करना होता है, और इसको डायनेमिक करना मैं बताऊंगा कि टेम्पलेट में ये जो डेटा आ रहा है वो डायनेमिक कैसे करेंगे, वो पूरा हम क्लियर करेंगे। बट टेम्पलेट बनाने का लॉजिक समझिएगा। टेम्पलेट बनाने का लॉजिक ये है कि जब मुझे पेज डॉट पीएचपी को यूज नहीं करना, अपने अकॉर्डिंग डिजाइन को बनाना है, तो मैं टेम्पलेट को क्या करूंगा, बनाऊंगा और उसको यूज करूंगा। तो अभी के पार्ट में मैंने केवल ये बनाना सिखाया कि आप टेम्पलेट्स कैसे बनाएंगे। देखिए एक और एक छोटा सा मैं एग्जांपल के लिए एक टेम्पलेट और बना देता हूं। जैसे कोर्स का पेज है, यहाँ पे देखिए मैं ओपन इन ब्राउजर करता हूँ, ये अपना कोर्स का पेज है, दिख रहा होगा आप लोगों को। मैं इसका भी टेम्पलेट बनाता हूँ क्योंकि मुझे ये कोर्स क्या करना है, डायनेमिक भी बताना है आगे की कोर्स को आप डायनेमिक कैसे करेंगे। बहुत सिंपल लॉजिक है, आप जाइए यहाँ पे और एक पेज बना दीजिए टेम्पलेट के लिए। मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे टेम्पलेट कोर्स डॉट पीएचपी, नाम कुछ भी रख सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, इस नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। जो आप कमेंट के अंदर नाम देंगे वही आपका क्या होगा, यूज होगा। तो मैं कमेंट के अंदर यहाँ पे लिखता हूँ टेम्पलेट नेम। देखिए टेम्पलेट नेम में मैंने यहाँ पे लिख दिया कोर्स। तो मैंने यहाँ पे टेम्पलेट नेम में क्या लिखा, कोर्स, और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। रिफ्रेश कर दिया। अब मैं जाता हूँ ऑल पेजेस में, मैंने जो कोर्स नाम का पेज बना रखा है उसके लिए टेम्पलेट्स को सेलेक्ट करता हूँ। देखिए मैंने कोर्स नाम का पेज बनाया नहीं है, तो मैं यहाँ पे कोर्स नाम का पेज क्या करता हूँ, बनाता हूँ। देखिए कोर्स, और यहाँ से मैं टेम्पलेट्स को क्या करूंगा, सेलेक्ट करूंगा। ये कोर्स का टेम्पलेट यहाँ पे आ गया और मैं यहाँ से पब्लिश कर दूंगा। अब पब्लिश करते ही आप मेन्यूज में जाके उस कोर्स वाले पेज को क्या करिए, ऐड करिए। तो मैं यहाँ जाता हूँ, ऐड टू मेन्यू करता हूँ, यहाँ पे कोर्स वाला पेज आ जाएगा। ड्रैग करके आप पोजीशन चेंज कर दीजिए और यहाँ से सेव करता हूँ, website पे जाता हूँ और यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो एक कोर्स का पेज आ जाएगा। क्लिक करेंगे, अपना टेम्पलेट कॉल हो गया। देखिए अब टेम्पलेट कॉल हो गया तो गेट हेडर गेट फुटर वो तो काम अपने को करना ही है जो अपन कर ही रहे हैं। तो मैं यहाँ पे गेट हेडर को कॉल कर लेता हूँ एक बार। देखिए गेट हेडर को कॉल कर लिया और यहाँ पे नीचे की साइड क्या कॉल कर लूंगा, गेट फुटर। तो मैं यहाँ पे गेट फुटर को क्या कर लेता हूँ, कॉल कर लेता हूँ। तो मैं कितने भी टेम्पलेट्स बना सकता हूँ। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जब भी आपको डिजाइन चेंज करना है, मान लो पेज डॉट पीएचपी को यूज नहीं करना है, तो आप टेम्पलेट्स बना लीजिए। और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो हेडर फुटर मेरा कॉल हो जाएगा। देखिए हेडर फुटर कॉल हो गया। और एचटीएमएल पेज कौन सा है, देखिए ये अपना एचटीएमएल पेज है। तो मिडिल एरिया देख लेते हैं कौन सा है। ये मिडिल एरिया मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से कॉपी करता हूँ और कॉपी करके अपने टेम्पलेट के बीच वाले पार्ट में पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे जाके रिफ्रेश करता हूँ, आपको दिख जाएगा। देखिए इमेजेस नहीं आई है। इमेजेस ना आने का कारण तो आपको पता ही है कि अपने को get template underscore directory pass करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इमेजेस स्लैश को फाइंड करता हूँ और यहाँ पे इमेजेस स्लैश से ही क्या करना है, अपने को रिप्लेस करना है। ये क्लियर है क्या अपन इमेजेस, देखिए मैं यहाँ पे फोल्डर का नाम देखता हूँ कि क्या है अपना, इमेजेस स्लैश है और मैं इसको रिप्लेस भी इमेजेस स्लैश से ही करूंगा। तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसके आगे अपने को जो जोड़ना है वो फंक्शन यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, जोड़ के इसको पूरा रिप्लेस कर देता हूँ। देखिए इको गेट, आपका फंक्शन का नाम है गेट टेम्पलेट अंडरस्कोर डायरेक्टरी और अंडरस्कोर यूआरआई, ये अपना फंक्शन का नाम है। इस फंक्शन को हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो मतलब इस पूरे पाथ को इतने से अपने को क्या करना है, रिप्लेस करना है। तो मैं यहाँ पे रिप्लेस ऑल कर देता हूँ। देखिए तो जहां जहां इमेजेस स्लैश था उसके आगे ये जुड़ जाएगा और मैं यहाँ पे आके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो आपकी इमेजेस दिखने लग जाएगी। देखिए यहाँ भी दिखने लग गई है और यहाँ भी दिखने लग गई है। तो हमने कोर्स वाले पेज के लिए भी क्या बना दिया, टेम्पलेट बना दिया। तो आप जो भी अलग डिजाइन करना चाहते हैं उनको टेम्पलेट्स बना के यूज कर सकते हैं। ये जो टेम्पलेट्स बना है इसके अंदर जो डेटा डायनेमिक करना है वो हम पूरा प्रोसेस देखेंगे। हम पोस्ट को कैसे फैच करते हैं, हम ये डेटा कैसे डायनेमिक करेंगे, ये पूरा प्रोसेस देखेंगे। एडमिन में कैसे मॉड्यूल बनाएंगे, ये सारी चीजों को क्लियर करेंगे जिससे आप इस टाइप की website क्या कर पाए, बना पाए। Thank you so much guys.